Hello everyone, welcome to Study Zone. इस वीडियो में मैं आपको हरियाणा Daily करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस बताऊंगा। ये क्वेश्चंस 19 और 20 मई के हैं। जल्दी हमारी और भी वीडियो आने वाली है। हमारी नई वीडियोस के अपडेट पाने के लिए Study Zone को सब्सक्राइब जरूर करें और नोटिफिकेशन बेल का भी बटन जरूर दबाएं ताकि हमारी नई वीडियो अपलोड होते ही आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। साथ ही आप हमारे दूसरे channel Study Zone government jobs का भी सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आप वहां से जल्द से जल्द गवर्नमेंट जॉब्स की नोटिफिकेशन पा सके। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट्स में लिखकर जरूर बताइए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। आपका पहला क्वेश्चन है, हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की नई चेयरपर्सन किसे नियुक्त किया गया है? तो इसमें आंसर आएगा दीप्ति उमाशंकर को। और जो इससे पहले चेयरपर्सन थे वो थे भारत भूषण भारती, जिनको हाल ही में सस्पेंड किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेटियां बचाने में हरियाणा का कौन सा जिला प्रथम स्थान पर रहा है? तो इसमें आंसर आएगा कुरुक्षेत्र जिला। और कुरुक्षेत्र का लिंगानुपात रहा है 1017 यानी 1017। इसका मतलब है प्रति हजार लड़कों पर लड़कियों की संख्या, हजार लड़कों पर लड़कियों की संख्या रहेगी 1017 जो कुरुक्षेत्र में है। और सेकंड नंबर पर जिला रहा है गुरुग्राम, जहां का लिंगानुपात रहा है नौ सौ तिरानवे, नाइन हंड्रेड नाइन्टी थ्री। अगर आपसे सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला पूछा जाए तो सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला है सिरसा, जिसका लिंगानुपात है 877 यानी 877। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरकार लिंग जांच की गुप्त सूचना देने वाले व्यक्ति को रेड कामयाब होने के बाद कितनी राशि पुरस्कार स्वरूप देती है? तो इसमें आंसर आएगा 1 लाख रुपए। और कोई भी व्यक्ति जिले भर में हो रहे भ्रूण लिंग जांच की गुप्त सूचना स्वास्थ्य विभाग को देकर बेटी बचाने में अपना सहयोग दे सकता है। और विभाग द्वारा गुप्तचरों की पहचान गुप्त रखी जाएगी। और अभी तक गुप्त सूचना देने को लेकर 8 लोगों ने 1-1 लाख रुपए की इनाम राशि ले चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूमि पैमाइश के लिए हरियाणा सरकार द्वारा कौन सी नई ऐप लॉन्च की जाएगी? तो इसमें आंसर आएगा ई पैमाइश ऐप। ई पैमाइश ऐप को 1 जून तक हिसार में शुरू किया जाएगा और लगभग 7 लाख रुपए की नई टोटल सर्व मशीन से भूमि की तेज गति से मार्किंग व पैमाइश की जा सकती है। ई पैमाइश ऐप किसी भी मोबाइल में इंस्टॉल कर सकते हैं और इसके माध्यम से कोई भी व्यक्ति अपनी भूमि की पैमाइश हेतु रजिस्ट्रेशन करवा सकता है। रजिस्ट्रेशन होते ही उसे पंजीकरण संख्या मिल जाएगी और उसी समय उसे मोबाइल पर यह संदेश मिलेगा कि वरिष्ठता के आधार पर उसकी भूमि पैमाइश किस तारीख को किस टीम द्वारा की जाएगी। यह प्रणाली पूरी तरह से पहले आओ पहले पाओ के आधार पर कार्य करेगी और इससे किसी सिफारिश व्यक्ति की पैमाइश करने की आशंकाएं खत्म हो जाएंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में 1100 करोड़ के बजट से कितने नए स्टेट हाईवे बनेंगे? तो इसमें आंसर आएगा 5 नए स्टेट हाईवे बनेंगे और ये है करनाल जींद भिवानी प्रोजेक्ट, ये एक सौ तिरपन किलोमीटर का रहेगा। नेक्स्ट है जींद गोहाना सोनीपत प्रोजेक्ट, ये 100 किलोमीटर का रहेगा। नेक्स्ट है झज्जर दादरी लोहारू प्रोजेक्ट, ये छियानवे किलोमीटर का, 96 किलोमीटर का रहेगा। नेक्स्ट है भिवानी लोहारू प्रोजेक्ट, ये बावन किलोमीटर, 52 किलोमीटर का रहेगा। और नेक्स्ट है मेरठ रोड से लेकर झज्जर तक, ये 50 किलोमीटर का रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा शिक्षा बोर्ड द्वारा जारी 12वीं के रिजल्ट में इस बार प्रथम स्थान पर कौन सा जिला रहा? तो इसमें आंसर आएगा प्रथम स्थान पर रेवाड़ी जिला रहा। Thank you guys for watching our video. Please subscribe to our channel Study Zone for preparation of upcoming exams. और सब्सक्राइब के साथ आप नोटिफिकेशन बेल का भी बटन जरूर दबाएं ताकि वीडियो अपलोड होते ही आप तक पहुंच जाए। अब आप हमें Facebook लिंक पर भी फॉलो कर सकते हैं। हमारा Facebook लिंक नीचे दिया हुआ है, आप इस पर जाकर हमें Facebook पर फॉलो कर सकते हैं ताकि हमारी वीडियोस आप तक Facebook के द्वारा भी पहुंच सके।